तो आप लोग का जो है Potion Tracker का जो है 15.5 अप्डेट आ गई हैं और ये बहुत ही महटपून हैं और आप लोग को ज थो है इस तरह का जो है अपडेट कर दी गई है कि आप लोग को जो है इस एक गर को देख के भरोध ही खुसी मिलेगी तो चली हम लोग जानते है यानि कि पोशन ट्रेकर का 15.5 में क्या-क्य अपडेट आई है यानि कि आप लोग को 4 अपडेट आई है 4 में क्या आई है सबसे पहले आप लोग देखे कि आप लोग को इस तरह से जो है फंस नमर में आप लोग देखेंगे तो removed delete beneficiary option from AW यानि कि आप लोग जैसे ही किसी भी लवहार्ती को डिलेट करने के लिए जाते थे तो आप लोग को इस तरह से आती थी यानि कि नीचे में आप लोग को डिलेट करने का अप्शन आ रही थी तो आप लोग को नहीं आएगी इस तरह से आप लोग को आएगी अब डिलेट करने केबल जो है कि आप लोग को यो खेल नब्ड़नमर में आप लोग को चोटम प्रेंगें ट प्रेगनेंट बोमेंट यानि कि आप लोग को इस तरह से देख रहे होंगे कि सबसे नीचे में आप लोग को बताई जा रहा ही थी कि आप लोग कितने महिने के गर्वती है तो आप लोग लिए जानते हैं कि सबसे पहले करते हैं कि हम लोग कर लेते हैं और एक परकार का लोग के पास जल्द से पहुंचाने का करेंगे तो चले हम लोग जानते हैं तो आइए सबसे पहले क्या करते हैं कि हम लोग अपटेट कर लेते हैं और एक-इक अपडेट के बारे में हम लोग जानेंगे तो यहां के closest ट्रैकर को अपडेट करने के लिए Play Store पे क्लिक करना होगा जैसे क्लिक करेंगे उसके बाद इस तरह से पेज कुलेगी खुलने के पाद यहाँ पर देखें कि आप लोग को सर्च करने का ओप्षन दिया गया है यहाँ से आप लोग portion tracker लिखेंगे तो इस तरह से आप लोग देखें कि अब्डेट आ गई है और यहाँ से आप लोग जैसे ही update पर click करते हैं तो आप लोग को जो है कुछ समय तक कि यह पेंडिंग में दिखाएगी और यहाँ पर buffering करेगी और जैसे ही हो जाएगी तो आप को जो cancel के जगा पे आप लोग को open आ जाएगी आने के बाद आगे हम लोग चलेंगे एक एक जानकारी आप लोग के लिए महत्पूल है सबसे पहले देखिए कि चार अपडेट आई है और आप लोग इस वीडियो को पोसंट रैकर में पहुचा दिया जाएगा तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसको काटते हैं और काटने के बाद हम लोग क्या करते हैं कि 15.5 जो है आप लोग को जेसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो कुछ आप लोग इस तरह से देख के बहुत ही ठूस हो जाएंगे यारी कि देखे आप लोग इस तरह से पोसंट रैकर में जो है बोक्स जे बेनियो बोक्स upgrade किया गया है यानि कि आप लोग को चौथा नंबर में आप लोग को बता रहे थे कि new beneficiary boxes ul added यही आप लोग को जो है boxes add किया गया यानि कि pregnant woman का इस तरह से लोगों दे दी गई है lactating mother का इस तरह से boxes में दी दी गई है उसको 0-6 मा का इस तरह से दे दी गई है तो आप लोग को जो है इसतना महत्मून अपडेट आई है आप लोग प्यार से देखते रहे है और यह आप लोग को first आई यानि कि आप लोग को यह first बताए है कि आप लोग को जो है बेनिफिसरी निव बॉक्सेज यू एड़ यानि कि यह है ठीक है यानि कि first यानि कि यह हो गया second में हम लोग चलते हैं सबसे पहले देखे कि remove लोग कोड़े यानि के आप लोग देखेंगे जैसे कि हम लोग करते हैं यानि कि हम लोग करते हैं तो हम लोग को देखते थे कि यहां पर आप लोग को delete करने का option आ रही थी यह आप लोग को हटा दी गई है यानि कि first number में ही आप लोग को जो बताया गया था कि remove delete beneficiary option form AWC यानि कि आप लोग को यह डिलेट करने का option क्या हुआ है हटा दी गए जैसे कि यहां पर देखें कि यह first आप लोग को update है और यह हम दूसरा आप लोग को दिखा दिए ठीक है तो चलिए हम लोग आगे चलते हैं इस तरह से जैसे कि यहां देखें और आप लोग को जो है एडो रजिस्टेशन करते थे pregnant bomen में जाते थे इस तरह से किलिक करते थे तो आप लोग को जोह इसे डालते थे तो आप लोग को यहां पर प्रेग्नेंटी मंथ मान्थ यानिकि यहिजी हटा दी गई है यहीं आप लोग को iteration आप लोगको जो बताई बताई गई है कि months of pregnancy feed removed in pregnancy woman skin यानि कि आप लोग को इस तरह से जो है प्रेंग्नेंटी मन्त वो आप लोग को हटा दी गई है तो इस तरह का जो है आप लोग को जो है अपडेट है आगे हम लोग चलते हैं और लास्ट में आप लोग को बताये थे कि आप लोग को चौथा नमबर में जो बताय इस के बारे में बता दिये गए तो इस तरह से आप लोग देखरें हैं कि यह चार आप लोग को लिए अपडेट आई this work यह महत्पून कि यह जरूरी था बदकि कि यह वीडियो स्याल रिजा है जरूरी कमेंट किजिए इस वीडियो पे और इस्वीडियो को जादे से जाद आपता दिन्सुू